हेलो दोस्तों, आज की इस video me maine आप लोगों को बताने वाला हूं कि Bank of Baroda के mobile banking app में यानी कि Bob World एप्लीकेशन में Registration कैसे करते हैं और फिर उसे login कैसे करते हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। Video को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहिएगा। तो दोस्तों, Bank of Baroda के mobile banking app में Registration और login करने के लिए सबसे पहले तो आपको प्ले स्टोर से Bob World एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको इसे, इस mobile banking app को ओपन कर लेना है। आप चाहे तो यहीं से डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं या फिर अपने होम स्क्रीन में जाके इसे आप ओपन कर सकते हैं। इस Bob World एप्लीकेशन को ओपन करते हैं दोस्तों आपका सबसे पहला पेज कुछ इस तरह से देखेगा। तो यहाँ पे आपको जो कुछ भी अलाउ करने के लिए बोला जा रहा है आपको सब कुछ यहाँ पे अलाउ करते जाना है। अलाउ करते हैं दोस्तों आपका नेक्स्ट स्क्रीन कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपसे लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है, तो जो लैंग्वेज आपको आसान लगता है उस लैंग्वेज को यहाँ पे सेलेक्ट करके फिर प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा आपका नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको स्लाइड करते जाना है, फिर यहाँ पे गेट स्टार्टेड का एक ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा आपका नेक्स्ट स्क्रीन इस तरह से ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे तीन ऑप्शंस दिए हुए हैं। अब चूंकि हम पहले से ही Bank of Baroda में कस्टमर है तो यहाँ पे ऑलरेडी कस्टमर वाले बॉक्स में login का जो ऑप्शन दिख रहा है आपको उस पर क्लिक करना है। Login वाले ऑप्शन पे क्लिक करते दोस्तों ये आपसे ग्रांड लोकेशन परमिशन मांगेगा, तो आपको यहाँ पे अलाउ वाले बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे वाइल यूजिंग द ऐप वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है और फिर सब कुछ यहाँ पे अलाउ करते जाना है दोस्तों। फिर आपका नेक्स्ट स्क्रीन कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको अपना सिम सेलेक्ट करना है। यहाँ पे चूंकि मेरे फ़ोन में सिंगल सिम है इसलिए यहाँ पे पहले से सिलेक्टेड है, लेकिन अगर इस यहाँ पे आपको दो सिम दिखाई दे रहे हैं तो आपको वही सिम सेलेक्ट करना है जिसका नंबर आपके बैंक में लिंक हो। इस तरह से अपना सिम सेलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों सीधा आपको कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल नंबर को वेरीफाई करने के लिए आपके फ़ोन में एक मैसेज आएगा और फिर आपका सिम वेरीफाई हो जाएगा कि आपका जो नंबर है वो बैंक में लिंक है या नहीं। इस तरह से आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाने के बाद दोस्तों आपको फिर से कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल पे एक छः डिजिट का ओटीपी आएगा दोस्तों, आपको उसे यहाँ से वेरीफाई कर देना है। ये खुद ब खुद यहाँ पे बॉक्स में ओटीपी ले लेगा। उसके बाद सीधा आपको सिंपल यहाँ पे नीचे वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करके इसे वेरीफाई कर देना है। अगर यहाँ पे ओटीपी खुद से नहीं लेता है दोस्तों तो आपको मैसेज बॉक्स में जाके उसके बाद फिर ओटीपी को यहाँ पे बॉक्स में भर के और फिर वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आपका ओटीपी वेरीफाई होगा दोस्तों उसके तुरंत बाद आपके मैसेज बॉक्स में चार डिजिट का एक्टिवेशन की भेजा जाएगा। आपको उस एक्टिवेशन की को यहाँ पे बॉक्स में भर के फिर से प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक करके फिर से इसे भी वेरीफाई करना है। इस तरह से आपको अपना एक्टिवेशन की यहाँ पे डालना है दोस्तों। उसके बाद I accept terms and condition वाले बॉक्स पे टिक करके फिर प्रोसीड वाले बटन पे क्लिक करके इसे वेरीफाई कर देना है। एक्टिवेशन की को वेरीफाई करते हैं दोस्तों आपका नेक्स्ट स्क्रीन कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको अपना ट्रांजैक्शन पिन बनाना है। यहाँ पे आपको चार डिजिट का ट्रांजैक्शन पिन बनाना है दोस्तों। ये पिन कब काम आएगा मैं आपको आगे video में बताऊँगा।
फिलहाल इस तरीके से आपको यहाँ पे चार डिजिट का ट्रांजैक्शन पिन फिल करना है दोस्तों, और रिकन्फर्म वाले में भी आपको सेम पिन को भर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो ये अब आपको login पिन बनाने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पे आपको चार डिजिट का login पिन बनाना है। ये login पिन आप उसी तरह से बना सकते हैं जैसे आपने ट्रांजैक्शन पिन बनाया था। चाहे तो आप ट्रांजैक्शन पिन और login पिन सेम रख सकते हैं या फिर आप अलग-अलग भी रख सकते हैं दोस्तों। तो इस तरीके से यहाँ पे login पिन में चार डिजिट का पिन डाल देना है और रिकन्फर्म में भी आपको सेम पिन डाल देना है और फिर सीधा सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे आप सबमिट वाले बटन पे क्लिक कीजिएगा दोस्तों तो आपका जो Bank of Baroda का mobile banking app है यानी कि Bob World एप्लीकेशन में आपका सक्सेसफुली Registration हो जाएगा दोस्तों। इस तरीके से Registration करने के बाद दोस्तों अब आपको इसे login करना है। तो सीधा आपको प्रोसीड टू login वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब ये आपका जो Bank of Baroda का mobile banking app जो है वो login होने का जो पेज है वो ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे आपको अपना login पिन डाल के इसे login कर देना है दोस्तों। अभी आपने जो पिन बनाया था login पिन, वही पिन आपको यहाँ पे डालना है। ये पिन हमेशा आपको केवल login करते वक्त ही काम आएगा। आप देख सकते हैं कि login पिन डालते हैं दोस्तों मेरा जो Bank of Baroda का mobile banking app है वो सक्सेसफुली login हो चुका है, ओपन हो चुका है दोस्तों। ओपन login करते हैं आपका सबसे पहला होम पेज जो है वो कुछ इस तरह से दिखेगा। अब यहाँ पे आप कोई भी काम आसानी से कर सकते हैं। आपको अगर पैसे ट्रांसफ़र करना हो एक बैंक से दूसरे बैंक में वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं, या फिर आपको एटीएम पिन बनाना हो, एटीएम कार्ड के लिए अप्लाई करना हो, या फिर अपना अकाउंट का बैलेंस चेक करना हो, वो सारा कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं। यानी कि आप अपना बैंक अकाउंट आसानी से यहाँ से मैनेज कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों एक ज़रूरी बात कि आपने जो ट्रांजैक्शन पिन बनाया था वो पिन आपका उस वक्त काम आएगा जब आप कहीं पे ट्रांजैक्शन कीजिएगा, पैसे ट्रांसफ़र करना हो या फिर एटीएम पिन बनाना हो या फिर कोई भी इम्पोर्टेंट काम आप कीजिएगा Bank of Baroda के login करने के बाद आप कोई भी काम कीजिएगा तो आपसे केवल ट्रांजैक्शन पिन ही मांगेगा। login पिन केवल आपको login करते वक्त ही मांगा जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि Bank of Baroda के mobile banking app यानी कि Bob World एप्लीकेशन में Registration करना और फिर इसे login करना आप सीख चुके होंगे। वो video achhi lagi हो तो video को प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दो। इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियोस पाने के लिए आप हमारे channel Technical Simra को subscribe करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। अगले video में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।